नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। vivah shadi समय से हो जाना, समय पर घर में खुशियां आ जाना, समय पर रिश्ते आ जाना, समय पर सारे कार्य हो जाना बहुत ही खुशियां प्रदान करते हैं। घर में सुख शांति बनी रहती है और जैसे जैसे घर के इन कामों में अटकाव आता है, रुकावटें आती हैं, घर में हर तरह की टेंशन बनी रहती है बच्चों को और माता पिता को। हर तरह के उपाय करने की कोशिश करते हैं, हर तरह की ज्योतिषीय उपाय भी करते हैं, जन्म कुंडलियाँ भी दिखाते हैं, भगवान की पूजा भी करते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि देरी पर देरी होती चली जाती है। आ, हम छोटे छोटे उपाय इस वजह से करते हैं कि कई बार हमें पता नहीं चलता कि जन्म कुंडली में क्या चल रहा है और कौन सा उपाय है जो हमारी जन्म कुंडली में फिट बैठ जाए और हमारे सारे काम हो जाएं और हमारे घर में खुशियां आ जाएं। आज का जो हमारा उपाय है वो हमारा इसी प्रकार का है कि घर में पूरे परिवार में हर तरह से खुशियां आ जाएं। हर तरह से मीन्स vivah शादियों का काम तो हो ही, बाकी वाले जो अड़चने हैं, रुकावटें हैं, अर्निंग को लेकर, जॉब को लेकर, कैरियर को लेकर, स्टडी को लेकर, सब चीज़ों को लेकर जो परेशानियां घर में हैं वो सारी मिट जाएं और <clears throat> मिटे ऐसे कि फिर परेशानियों का मुंह ना देखना पड़े। इस तरह से करें हम इन उपायों को। आज का उपाय जो है हमारी मदर के लिए है। वो मदर जो अपनी किचन से ही इस उपाय को कर सकती है, उनको ना इस उपाय को करने के लिए घर से बाहर जाना है और ना ही सामग्री घर से बाहर कहीं लेने जाना है। उनकी किचन में ही वो सामग्री है जो आज का उपाय वो कर सकती हैं। देखिए, बहुत बार उपाय हम जब करते हैं तो पता नहीं ईश्वर के घर से क्या होता है कि हमारी भावनाएं नहीं जुड़ पाती हैं। हम ये सोच रहे होते हैं कि पता नहीं काम होगा कि नहीं होगा। अगर इस भावना से, इस श्रद्धा से अगर ये काम किए जाते हैं, उपाय किए जाते हैं, तो ये बिल्कुल सफल नहीं होते। आपको अपनी श्रद्धा और भावना इसमें इन उपायों के साथ जोड़नी होती है, विश्वास जोड़ना होता है, तभी जाके ये उपाय काम करते हैं। हर उपाय में विश्वास, श्रद्धा और भावना जोड़ना बहुत ज़रूरी है। आज का हमारा जो उपाय है वो हर तरह से काम करने वाला है। एक ऐसी चमत्कारी चीज़ जो धन को ही नहीं खींचती, आपके हर कार्य की <clears throat> सफलता को खींचती है, वो है daalchini. daalchini आपके हर कार्य की सफलता को खींचती है, आपके घर में खुशियाँ को खींचती है, आपके घर में हर शुभ कार्यों को खींचती है, मांगलिक कार्यों को खींचती है। ये इतनी जादुई चीज़ है, इतनी वशीकरण चीज़ है कि आप इसको उपाय करके देखिए, आपको इसके रिजल्ट तुरंत में मिलने शुरू हो जाएंगे, बहुत तुरंत मिलेंगे इसके रिजल्ट आपको। दालचीनी ऐसी चीज़ है जो कि आपकी किचन में रहती है, आपके दिमाग का डिप्रेशन, इसकी खुशबू जो होती है वो डिप्रेशन को दूर करती है, आपके मन को खुशियाँ देती है। वो बेटे बेटियाँ जो vivah shadi के लिए तैयार भी नहीं होते हैं कई बार किसी कारणों से, उनको भी ये उनके दिमाग, दिल दिमाग में वो एक खिंचाव, एक आकर्षण पैदा करने वाली है कि वो भी अपने शीघ्र vivah के लिए, जीवन साथी की कामना के लिए चाहना करने लगते हैं और वो भी मान जाते हैं कि vivah shadi करना चाहिए। कई बार ये होता है ना कि बेटे बेटियां ही नहीं मानते vivah shadi के लिए। तो आज का उपाय हमारा दालचीनी, एक चीज़ तो हमारी दालचीनी है, दूसरी है हमारी हल्दी, जो कि दालचीनी शुक्र को का प्रतीक है और जो हल्दी है वो गुरु का प्रतीक है। दोनों ही ग्रह हम हमें vivah के लिए ज़रूरी हैं और दोनों ही ये जादुई चीज़ें हैं, इतनी वशीकरण चीज़ें हैं, इतनी चमत्कारी चीज़ें हैं कि दोनों ही मिलके आपके तुरंत vivah के योग बनाएंगी। उपाय करना कैसे है अभी आपको बता रही हूँ, video के लास्ट तक जुड़े रहिएगा। करना क्या है आपको कि ये दोनों चीज़ें आपके पास पाउडर के रूप में होनी चाहिए, हल्दी भी और दालचीनी भी, दोनों पाउडर के रूप में हो। और दालचीनी को पीस के आप पाउडर बना लें, हल्दी का पाउडर वैसे भी होता ही है। दोनों किचन से आपकी चीज़ें ले लें, लेके दोनों को मिला के और एक आ, किसी चीज़ डिबिया में भर के अपने पूजा घर में रखें। ये मदर को मैं कह रही हूँ कि आपके पूजा घर में इस डिबिया को रखें, कहीं बाहर और दूसरी अलमारी वगैरह में नहीं रखना। <clears throat> इसको भर के रख लें। जितना जितना आपको एक बार लगे कि हमें एक एक चम्मच या दो दो चम्मच इस चीज़ को मिला के एक डिब्बी में रख लेना है, उतना रख लीजिए। अब आपको इस उपाय को या तो गुरुवार को शुरू करना है या शुक्रवार को शुरू करना है। और शुक्ल पक्ष के जैसे कि आगे हमारे आ रहे हैं गुप्त नवरात्रि आ रहे हैं, उसमें आप शुरू कर सकते हैं, या तो गुरुवार को शुरू करें या शुक्रवार को। एक लोटा जल सुबह जो पूजा करने आप नहा धो के बैठते हैं तो आपके पास एक लोटा जल होना चाहिए। और एक लोटा जल में आप एक चुटकी, अगर अलग अलग पाउडर हो तो आप एक चुटकी दालचीनी की और एक चुटकी हल्दी की उसमें डाल लें, और अगर इकट्ठा मिला के रखा हुआ हो तो दो चुटकी डाल लें इसमें। दो चुटकी डालने के बाद आपको पहले तो वो लोटा सामने रख के आपको उसमें अपनी भावनाएं डालनी होंगी। भावनाएं किस तरह से डालनी है उसको सुन लीजिए, फिर आप उसी तरह से कहिएगा। ये मत कहिएगा मेरे बेटे बेटी की शादी हो जाए, हमारे घर में अर्निंग हो जाए, हमारे घर में सारे बिजनेस अच्छे हो जाएं, हमारे घर में सारी परेशानियां दूर हो जाएं। नहीं, ऐसे नहीं कहना। आपने उस लोटे को सामने रख के आपने उसमें अपनी भावनाएं जो देनी है वो इस तरह से देनी है कि मेरे बेटे बेटी की शादी बहुत तुरंत जल्दी हो रही है, रिश्ते बहुत आ रहे हैं, शादी की तारीख पक्की हुई जा रही है, vivah की तैयारियां शुरू हुई जा रही हैं, हमारे घर में धन की कोई कमी नहीं हो रही है, हर तरह तरफ से धन आ रहा है। इस तरह से आपको सब चीज़ें हो रही हैं, इस तरह से आपने उसमें भावनाएं डालनी हैं। उस जल में अपनी जो इमेजिन है आपकी वो इसमें डालनी है। इस इस चीज़ों को आप पाँच बार दोहरा लें, सात बार दोहरा लें, ग्यारह बार दोहरा लें। ये चीज़ दोहरा के भगवान के आगे हाथ जोड़ के और इस जल के लोटे को पूरे घर में छिड़काव कर दीजिए। ये तो हुआ सुबह का हमारा उपाय। अब बताती हूँ कि शाम को क्या करना है। जैसे ही आप खाना वाना खा पी के सोने के लिए जाएं, माने अब दरवाज़ा बंद करने जा रहे हैं मेन गेट का, तो एक चुटकी हल्दी और वो पाउडर उसमें से ले लें, लेके आप घर के बाहर जाके फिर वही इमेजिन करिए, पाउडर को हाथ में लेके एक चुटकी पाउडर को कि मेरे बच्चों की शादी हो रही है, रिश्ते आ रहे हैं, तुरंत रिश्ता हो गया है पक्का मेरे बच्चे का और शीघ्र ही शादी रखी गई है। ये कहते हुए उसमें अपनी भावना डालते हुए उस पाउडर को आप गेट के बाहर खड़े होके इस पाउडर को घर के अंदर छिड़क दें। अपने गेट के दरवाजे पर एक चुटकी को उसको छिड़क दें, उसको छिड़क दें और छिड़कने के बाद अब बस दरवाज़ा बंद करके आप अपने घर के अंदर आ जाएं। ये आपको उपाय 21 दिन करना है। गुरुवार को शुरू कर लें या शुक्रवार को शुरू कर लें, उसके बाद लगातार 21 दिन कर लें इसको। और बीच में अगर आपको पाँच दिन की प्रॉब्लम हो तो आपके घर का कोई सदस्य कर सकता है, जिन बेटे बेटी की शादी के लिए आप कर रहे हैं वो कर सकता है, पिता कर सकते हैं, कोई भी कर सकता है इसको पाँच दिन के लिए। कोई ज़रूरी नहीं है कि जो एक व्यक्ति करेगा वही करता रहेगा। आप करके देखिए, जादुई उपाय तुरंत खींचेगा रिश्तों को, तुरंत vivah की शादी पक्की कराएगा, तुरंत सारे मांगलिक कार्य होते चले जाएंगे। video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि इसी तरह के video मिलते रहें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना ना भूलें। Thanks for watching.